हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपके अपने YouTube channel study best education में आप सभी लोगों का स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज 4 मई 2020 के सभी टॉप Current Affairs के क्वेश्चंस एंड इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। चलिए एक मोटिवेशन थॉट्स के साथ आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। किसी ने एक कमाल की बात कही है, आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत विफलता नामक बीमारी को मारने की सबसे अच्छी दवा है। यह आपको एक सफल व्यक्ति बना देगा। इसलिए फ्रेंड्स, हमें आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत के साथ रेगुलर स्टडी करनी चाहिए और निश्चित ही हम एक दिन सफल होंगे। चलिए इस मोटिवेशन थॉट के साथ फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अभी हाल ही में आरबीआई ने 104 साल पुराने किस बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है? तो आरबीआई के द्वारा सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक जो कि 104 साल पुराना था उसके लाइसेंस को रद्द कर दिया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब बात करें कि जो आरबीआई के द्वारा क्यों रद्द कर दिया गया है इसके लाइसेंस को, यह बैंक जनरली काफ़ी समय से वित्तीय संकट से गुजर रहा था। इसके प्रबंधन में गड़बड़ियां हुई थीं, इस वजह से इस बैंक से पैसे निकालने पर 2014 में भी पाबंदी लगाई गई थी, लेकिन अब पूर्ण रूप से आरबीआई के द्वारा इसके लाइसेंस को रद्द कर दिया है। फ्रेंड्स, अब बात करें इस बैंक की, तो स्थापना 1915 में की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई के माटुंगा में था, तो इसको भी ध्यान देंगे आप। अब बात आई है फ्रेंड्स आरबीआई की, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में इसके जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास जी हैं, जो कि 25वें नंबर के गवर्नर हैं, तो इसे आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस जगह की केसर को अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? तो कश्मीर की केसर को अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, कश्मीर केसर को खेती, मतलब कश्मीर में जो केसर की खेती की जाती है उसको भौगोलिक संकेत यानी जीआई, जीआई यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशंस टैग दिया गया है। केसर का सबसे बड़ा उत्पादक की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में ईरान है, लेकिन इसके बाद भारत का स्थान आता है, जो कि कश्मीर में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। फ्रेंड्स, यहाँ का केसर की बात करें तो सबसे लंबा, मोटा और गहरे लाल रंग का होता है, जनरली तीन प्रकार के होते हैं। और कश्मीरी केसर दुनिया का एकमात्र केसर है जो 1400 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है, तो इसको भी ध्यान देंगे आप। फ्रेंड्स, अब बात आई है जीआई की, तो जीआई क्या होता है, मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशंस टैग क्या होता है? तो भारतीय संसद ने 1999 में रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जियोग्राफिकल इंडिकेशंस ऑफ गुड्स लागू किया था और इस आधार पर भारत के किसी भी क्षेत्र में पाई जाने वाली विशिष्ट वस्तु का कानूनी अधिकार उस राज्य को दे दिया जाता है। और आपको बता दें, हाल ही में मणिपुर के काले चावल को, गोरखपुर के टेराकोटा को, टेराकोटा जनरली एक प्रकार का हस्तशिल्पों के द्वारा प्राकृतिक रूप से बनाई जाने वाली दोमट मिट्टी से छोटी छोटी आकृतियाँ एवं मूर्तियाँ होती हैं। तो ये है टेराकोटा। और तमिलनाडु के किदलाई मिताई को भी अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया। और जो कदलाई मिताई है ये एक प्रकार की मूंगफली से बनाई जाने वाली कैंडी है, तो इसको आप ध्यान देंगे। फ्रेंड्स अगर इसी में बात करें हम कश्मीर की बात आई है तो जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी क्या है? श्रीनगर और जम्मू, यानी दो राजधानियां हैं। श्रीनगर ये जनरली राजधानी फ्रेंड्स न मई से अक्टूबर के मिडिल होती है और जम्मू नवंबर से अप्रैल के मिडिल में राजधानी होती है। और जम्मू और कश्मीर के प्रथम उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं। और जम्मू और कश्मीर 31 अक्टूबर 2019 को मतलब इंडियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आया, तो इसे भी आप ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गुजरात राज्य ने भी हाल ही में अपना स्थापना दिवस मनाया, तो कब मनाया गया गुजरात के द्वारा? एक मई को गुजरात ने भी हाल ही में अपना स्थापना दिवस मनाया। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें फ्रेंड्स, एक मई 1960 को गुजरात की स्थापना हुई और इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। फ्रेंड्स अब बात करें गुजरात की, तो गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर है। प्रेजेंट टाइम में गुजरात के जो सीएम हैं कौन हैं? विजय रूपानी जी हैं। और राज्यपाल कौन है फ्रेंड्स? ये राज्यपाल आचार्य देव व्रत जी हैं, ध्यान देंगे। और एक क्वेश्चन यहीं से और पूछ लिया जाता है कि गुजरात जो है भारत का सबसे प्रमुख नमक उत्पादक राज्य है। यहाँ देश के कुल नमक की बात करें तो 60% नमक का उत्पादन गुजरात में ही होता है, तो इसे आप ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में डेनिस गोल्डबर्ग का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया, तो वह किस कार्य के लिए चर्चित थे? तो डेनिस गोल्डबर्ग जी जो हैं यह दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद नक्सलवाद विरोधी अभियान के लिए चर्चित थे, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। रंग भेद नक्सलवाद नस्लवाद विरोधी अभियान के लिए, नस्लवाद, ध्यान देंगे फ्रेंड्स। दक्षिण अफ्रीकी कार्यकर्ता डेनिस जी का जो भी निधन हो गया वो दक्षिण अफ्रीकी राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला के सहयोगी थे और 1964 में चार बार उनको आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई थी। इसकी वजह से वह 22 साल तक जेल में रहे और बाद में वो फेफड़ों मतलब फेफड़ों के कैंसर से पीड़ित थे और उनकी डेथ हो गई। तो इनको मतलब फ्रेंड्स नाम इनका ध्यान देंगे आप, क्योंकि रंगभेद नस्लवाद विरोधी अभियान के लिए फेमस थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अभी हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस यानी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया गया? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है यह तीन मई को सेलिब्रेट किया गया। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात यह आती है फ्रेंड्स कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि फ्रेंड्स यह प्रत्येक वर्ष मतलब ये विशेष दिन पत्रकारिता की भावना को मनाने और उन पत्रकारों का आभार व्यक्त करने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने हमें देश, शहर या राज्य में होने वाली घटनाओं के बारे में ईमानदार और वास्तविक समाचार लाने के लिए अपनी जान गंवाई। तो उनकी याद में यह विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस को मनाया जाता है। फ्रेंड्स अब बात करें 2020 की थीम की, जो कि इंपॉर्टेंट है। क्या है theme? Journalism without fear or favour, यानी कि जर्नलिज्म जो है वो विदाउट डर के या फेवर के। तो ये 2020 की थीम है, इसे ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में चर्चा में चल रही प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट, तो प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट किस उद्योग से संबंधित है? तो प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट जो है ये कोयला उद्योग से संबंधित है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स अब बात आई है जो अगर बात करें कि जो ये कोयला उद्योग से संबंधित है तो इसका मेन उद्देश्य क्या है? तो जनरली फ्रेंड्स इस परियोजना को निगरानी इकाई को स्थापित करने का मेन उद्देश्य सरकार के द्वारा आवंटित की गई कोयला खानों के शीघ्र परिचालन को सुगम बनाना है। अब बात आई है फ्रेंड्स कोयला मंत्रालय की, तो प्रेजेंट टाइम में केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद सिंह जोशी जी हैं। कौन? प्रहलाद जोशी। तो इसे ध्यान देंगे, प्रहलाद जोशी जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। स्वतंत्रता सेनानी और पद्मश्री से सम्मानित किस गांधीवादी विचारक जी का 101 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो अभी हाल ही में हेमा भारली जी का निधन हो गया, जो कि स्वतंत्रता सेनानी और उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और वो गांधीवादी विचारक थी। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, हेमा भारली। वे स्वतंत्रता कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता और सर्वोदय नेता के रूप में बहुत लोकप्रिय थीं। उनका जन्म फ्रेंड्स 19 फरवरी 1919 को असम में हुआ था। और जब फ्रेंड्स उन्नीस सौ बासठ में चीनी आक्रमण हुआ तो उसमें असम अरुणाचल प्रदेश सीमा पर उन्होंने लोगों की मदद की थी, इसलिए वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। और वह उन्नीस सौ इक्यावन में जो विनोबा भावे जी के द्वारा भूदान आंदोलन चलाया गया था उसमें भी शामिल हुई थी। और इनको ए पी जे अब्दुल कलाम जी के द्वारा 2005 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इतने क्वेश्चन आप ध्यान देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स ओपन बजट सर्वेक्षण 2019 में बजट पारदर्शिता व जवाबदेही रिपोर्ट्स के मामले में भारत की रैंक क्या है? तो जो ये 2019 में बजट पारदर्शिता व जवाबदेही रिपोर्ट्स के मामले में भारत तिरपनवें स्थान पर रहा है, 53 position. Option C correct answer हो जाएगा। आपको बता दें फ्रेंड्स कि इंटरनेशनल बजट पार्टनरशिप के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई है और इसमें 117 देशों के लोग, मतलब 117 देशों को शामिल किया गया है, जिसमें न्यूजीलैंड प्रथम स्थान पर है और भारत 53 पोजीशन पर है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक के साथ अपने फ्रेंड जोन में जरूर शेयर किया करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। निम्न में से कौन से खिलाड़ी को फेड कप हार्ट अवार्ड में नामांकित होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं? तो फेड कप आर्ट अवार्ड में शामिल होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी सानिया मिर्जा जी बन गई हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स सानिया मिर्जा की बात करें तो यह टेनिस खेलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस देश ने बौद्धिक संपदा सर्वेक्षण के लिए भारत को प्राथमिकता की सूची में रखा है? तो भारत को सब प्राथमिकता के सूची में अमेरिका ने रखा है बौद्धिक संपदा संरक्षण के लिए। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के साथ इस सूची में जनरली फ्रेंड्स दस देशों को शामिल किया गया है, तो इसे भी आप ध्यान देंगे। चलिए फ्रेंड्स दो मिनट में कल की वीडियो को हम डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में किसके द्वारा professor B B Lal India rediscovered शीर्षक से एक ई बुक का विमोचन किया गया? तो केंद्रीय संस्कृत मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल जी के द्वारा इसका विमोचन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल ग्रह के लिए नासा के पहले हेलीकॉप्टर का नाम बताइए जिसका नामकरण भारतीय मूल की वनीजा रूपाणी ने किया, तो उसका नाम है इंजीन्यूटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी के द्वारा एक मई 2020 को जारी टेस्ट रैंकिंग में भारतीय टीम का स्थान तीसरा स्थान है और टी ट्वेंटी में भी तीसरा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशहूर पूर्व खिलाड़ी चुन्नी गोस्वामी का निधन तीस अप्रैल को हो गया और वह किस खेल से जुड़े थे? तो वह फुटबॉल और क्रिकेट दोनों खेल से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। हाल ही में लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूरों के लिए पहली श्रमिक ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली? ये तेलंगाना से झारखंड के चली। हाल ही में किसने दिल्ली पुलिस के साथ मिलकर आयुरक्षा कार्यक्रम का आयोजन किया? तो आयुरक्षा कार्यक्रम का आयोजन ए आई आई ए के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की नौसेना के सबसे बड़े समुद्री अभ्यास रिम पैसिफिक 2020 की मेजबानी करेगी? तो रिम पैसिफिक 2020 की मेजबानी अमेरिका को सौंपी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर साल विश्व स्तर पर वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया जाता है? दो अप्रैल को मन, सॉरी फ्रेंड, दो मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन को विघटित करने के लिए किस नाम से माइक्रोवेव स्टेरलाइजर विकसित किया गया है? यह अतुल्य के नाम से विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिकी academy of arts and sciences के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानद सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? तो शोभन, किसे? शोभना नरसिम्हन को चुना गया है। किस संस्थान के द्वारा किसान सभा नामक एक ऐप विकसित किया गया है? तो किसान सभा नामक एक ऐप को सी एस I R के द्वारा विकसित किया गया है। तो इतने फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक के साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। अगर आप वास्तव में सब मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो की पीडीएफ आप Telegram group से प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वह सभी पीडीएफ आपको एक साथ मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर दें ताकि डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो समय के अनुसार आपको मिल जाया करे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।